गीतकार दोस्तों कैसे हैं आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अपना बेहद ही खयाल रख रहे होंगे आज इस बहुत ही छोटे से एक इंट्रेस्टिंग वीडियो में हम क्लास 12 की बहुत ही इंट्रेस्टिंग को एक्स्प्लेन करेंगे कवी जब भी कोई कविता लिखता है गीतकार कोई गीत लिखता है तो उस कहानी के पीछे उस गीत के पीछे एक थौट होता है आज ये कोशिश करेंगे उस थौट तक पहुशने की and the poem keeping quiet and the poet is Pablo Neruda keeping quiet, शान्त रहना, शान्त रहिए मुझे ऐसा लगता है इस poem के जरीए poet पुरी दुनिया से एक बात कहना चाहता है शायद उसके मन में, उसके दिल और दिमाग में एक बहुर बड़ा concern है और वो concern है आवाज का, voice का या एक तरह का हम इसे noise pollution से भी जोड़ कर देख सकते हैं अगर हमारा एक view scientific होतो और अगर literary view है तो खामोशी है शोरगुल से दूर भरना कहीं लेकांत की तलाश और classical approach है या artistic approach है तो शायद प्रकरती की आवाजों को सुनने के लिए जो हमें वक्त चाहिए, जो हमारी खुद की आवाजों से खामोशी चाहिए उसकी एक तलाश होगी आईए poem शुरू करते Now we will count to 12 and we will all keep still poet सबसे कहता है क्या हम लोग 12 तक गिंती कर सकते हैं और तब तक हम चुप रह सकते हैं Because हर तरफ इतना शौर है मशीनों का, लोगों का, गाडियों का और ऐसे में हम खुद की आवाज भी नहीं सुन पा रहे हैं तो क्यों ना ऐसा हो कि हम कम से कम 12 सेकेंड्स के लिए चुप हो जाएं और सुनें कि ये प्रकृति क्या कहती है, ये खामोशी क्या कहती है For once on the face of the earth, एक बार इस दुनिया के चेहरे पर, let's not speak in any language यहां किसी खास जबान के बारे में नहीं कहा जा रहा है हम किसी भी भाशा के बोलने वाले हों सिर्फ बारत तक की गिंती होने तक हमें खामोश रहना है Let's stop for one second and not move our arms so much अगर हम कोई ऐसा काम कर रहे हैं, जिसमें हम अपने हाथ पैरों को exercise कर रहे हैं या हाथ पैरों से कोई मेहनत का काम कर रहे हैं पोईट हमसे request करता है कि एक second हमें रुकना चाहिए शायद कुछ ऐसा है जो हम मिस कर रहे है एक सौंग मुझे याद आ रहा है, मैं आपकोड जरूर करना चाहूंगा चले जाओ जरा ठैरो, किसी का दिल में चलता है शायद ये पृत्वी, ये प्रकृती, ये फूल, पत्ते, हवाएं हम से कुछ कहना चाहती है लेकिन ये हम तभ ही तो सुन पाएंगे न जो खामोश होंगे इट वूड वी एन एक्सवाइटिक मॉमेंट ये च्छण बड़ा ही अनिजूल है, असमान है विदाउट रश, कोई भागदौड नहीं विदाउट एंजिन्स, अब कुछ लंगों तक एंजिन्स का शोर रही वी वूड आल भी टुगेदर अब हम साथ होंगे इन अ सेडन स्टेंजनेस और एक अजीब सा सर्प्राइज होगा इन जब हम चुप हो जाएंगे हम सम लोग खामोश हो जाएंगे तो ये दुनिया के लिए उस पूरी काइनात के लिए इनिवर्स के लिए, बर्ड्स के लिए, एनिमल्स के लिए इस सारी नेच्टरल एक्टिविटीज के लिए एक मैसिज होगा कि आखिर ऐसा क्या हुआ आपको अच्छे से आद होगा लोग डाउन पिरिएट में हम टीवी पे निम्स में देख रहे थे कि एक दो हफ़ते के बाद नदियों का पानी साफ होने लगा फिर ऐसे सीन्स हमने देखे कि मोर सड़कों पे दिखाई दे रहे थे लोग डाउन के दौरान नेचर वांट्स तो इंज्वाइड एट ग्रीट साइलेंस यह अलग बात है यह किसी पेंडिमिक की वज़े से हुआ लेकिन प्रकृती ने और जीब जदू होने इस खामोशी का अपना ही लुटफ ही आगे पढ़ते हैं कितना अच्छा होगा उस लम्हों के लिए वे मचवारे जो लगातार मश्लियां पकड़ रहे हैं जिने बाद में अपनी जान से हाथ धोना पड़ रहा है यहाँ पर पोईट में एक और कंसर्न हमारे सामने पेश किया यह कंसर्न है जो बाकी की इस पेशीज आफ एनिमल्स हैं चैफो बर्ड्स हों फिश हों यह और एनिमल्स हों उनके खिलाफ जो एक बृडिलिटी है अनुश्की वरसी उसके बार है और वे लोग जो नमक इखटा कर रहे हैं नमक के ढेले खटे कर रहे हैं कुछ लमहे रुक कर अपने हाथों के उन जखमों को देखें शायद इस से उने बहुत आराम मेलेगा तो यहाँ पर एक मैसेज यह है कि जो लोग भी वरकिंग फिल्म हैं जो लोग भी काम कर रहे हैं हार्ड वर्क कर रहे हैं चाहिए वो फार्मर्स खेतों में काम कर रहे हैं वर्कर्स मिल्स में काम कर रहे हैं जो लोग भी काम कर रहे हैं अगर वो कुछ देव के लिए थोड़ा रेस्ट ले लेंगे तो उनकी वाड़ी के लिए भी बहुत अच्छा होगा इस स्टेंजा में पोएट ने एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग टॉपिक को ठाया है साथियो और ये टॉपिक है उस जमात के बारे में उन लोगों के बारे में जो हमेशा दुनिया में युद्ध चाहते हैं पोएट उनसे भी रिक्वेस्ट करना चाहता है कि क्या ऐसा हो सकता है कुछ लम्हों के लिए हम दुनिया को खत्म करने के अपने विचार को रोग दें पोल्ड पे रख दें क्योंकि इससे जो तरह तरह की गैसिस उत्पन होती है जो हम अस्तरों का इस्तेमाल करते हैं जिससे आग या हीट उत्पन होती है जो कितने लोगों को नश्ट करती है उसके बाद जो बचे रह उन पर कितना नेगेटिव एफेक्ट लेकर आती है जैसा हमने हिरोश्मा और नागसा की बारे में पढ़ा है सुना है विक्ट्री विद नो सर्वाइवर्स और ऐसी युद्धों में यहां पर इस्पेशली मेंशन किया गया है वर्ल्ड वार्स के बारे में फर्स्ट एंड सेकेंड वर्ल्ड वार्स ऐसी लडाईयों में किसी की जीत नहीं होती जनाब यहां पर मैं कोट करना चाहूँगो रामधारी सिंध दिनकर की बहुत ही खूपतुरत किताब है कुर्षेत उसमें इसी टॉप्पिक उठाया गया कि महावारत की लडाई के बाद पांडब बड़े दुखी हुए इस्पेशली युदिश्टर ने रोकर ही कहा कि आखिर हम किसे जीते और जीतने के बाद हम राज किस पे करें क्योंकि सभी नौजवान लोग, वीर बहादुर विद्वान लोग, शक्तिशाली, सैनिक और विद्वान जो लोग थे, वो सारे इस उद्व में शहीद होगे तो आखिर जीत किस पर अपने भाईयों को और अब विजय का जश्म किस के साथ मनाए किस पर राज करें ऐसा भी तो कोई नहीं बचा तो नो सर्वाइवर तो ऐसी लड़ाई में जहां सर्फ सब मारने आते हैं कोई किसी को बचाने नहीं आता क्या ऐसा हो सकता है ऐसे उद्धु को कुछ देर के लिए हम रोगते would put on clean cloths and walk about with their brothers और काश ऐता हो काश ऐसा हो कि हम अच्छे से कपड़े पहन कर भाईयों से मिलने जाएं दोस्तों से मिलने जाएं in the shade doing nothing और बिना कुछ करें जिंदगी का मज़ा लें यहाँ पर पोईट ब्रदर हुट के बारे में बात कर रहा है friendship के बारे में बात कर रहा है कहने का मतलब लड़ाईयों से इतर युदों से दूर दोस्ती मितरता भाई चारे के बारे में पोईट काई बहुत बढ़ा काश रहा है आपको पोईट का यह पार्ट कैसा लगा अच्छा लगा हो तो शेयर करें लाइक करें सब्सक्राइब करें अगले वीडियो में हम इस पोईट के दूसरे और लास्ट पार्ट को एक्स्परेंग करें नहीं करें